पाठ दो, जल बैंक। एक नगर में चिंतामणि नाम का एक व्यक्ति रहता था। उसका जैसा नाम था वैसा ही स्वभाव। वह यदि किसी चीज में उलझ जाता तो उसकी चिंता करते करते सपने में खो जाता था। एक दिन वह बैठे बैठे टेलीविजन पर समाचार देख रहा था। पहली खबर थी, पानी की किल्लत से लोग बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं। बस फिर क्या था, चिंतामणि को पानी की किल्लत के बारे में जानकर चिंता होने लगी और ये चिंता ऐसी बढ़ी कि उस चिंता की गहराई में उसकी आँख लग गई। वह सपनों की दुनिया में देखता है कि चप्पे चप्पे पर जल बैंक खुल गए हैं। अगर आपको मोहल्ले वालों से कुछ ज्यादा पानी मिल गया है तो चिंता की कोई बात नहीं, जाइए और उसे बैंक में जमा कर दीजिए। अगर आपको दस बाल्टी ज्यादा पानी मिल गया है तो शुद्धता की जाँच के बाद बचा पानी बैंक के लॉकर में आपके नाम से रख दिया जाएगा। बैंक की इमारत के ऊपर बड़ी-बड़ी टंकियाँ हैं, वे सूद भी देते हैं। सावधि जमा योजना में साल भर बाद पानी की दस बाल्टियों के बदले बारह बाल्टी। सौदा महँगा नहीं है। वैसे भी आजकल जिसके पास पानी है वे पानीदार हो रहे हैं। यह तो आम जनता है जो पानी पानी हो रही है बिना पानी के। एक झूठ इस मौसम में बहुत चलने लगा है। घर में पानी पर्याप्त है, केवल वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने मुश्किल हो रहे हैं। ऐसे में लोगों को अवसर मिल जाता है झूठ बोलने की अपनी आदत को भुनाने का। वे हर पड़ोसी से कहते फिरते हैं, नहा धोकर कपड़े बर्तन निपटाने के बाद घर में पानी के लिए एक भी बूंद पानी नहीं है। अब ऐसे हालात में जल बैंक आपकी सहायता के लिए 24 घंटे तैयार रहेगा। यदि सच में पानी की जरूरत है तो तुरंत लोन लें, बस आपका मकान गिरवी रहेगा, परंतु पचास हजार लीटर पानी का आपका ऋण मंजूर। आपको हर महीने पाँच हजार लीटर मूल और एक हजार लीटर सूद भरना होगा। मूल सूद नियमित देंगे तो दस माह में सिर्फ साठ हजार लीटर पानी बैंक को देंगे। हाँ, अगर हर महीने सूद न दिया तो आपके ऋण में जोड़कर चक्रवृद्धि ब्याज शुरू। आपका रिश्तेदार पानी के लिए जूझ रहा है कहीं कोई सौ किलोमीटर, तो चिंता ना करें, आप बैंक के माध्यम से उसे अपना अतिरिक्त जल भेज दें। ड्राफ्ट बनवाएँगे तो कोरियर से, वरना एमटी या टीटी भेज सकते हैं।
पाँच हज़ार लीटर भेजने का खर्च केवल तीन बाल्टी। एक आसान रास्ता और भी है। बैंक ने कई एटीएम सेंटर खोल रखे हैं। एटीएम कार्ड आप अपने रिश्तेदार को दे दें, अपने खाते में पानी जमा करें और वह वहाँ से निकाल लेगा। कैसे? सरल है। बटन दबाते ही एटीएम के नल से आदेशानुसार पानी निकलना शुरू हो जाएगा, बशर्ते कि आपके खाते में जमा हो। क्या कहा? खाता खोलना है? जल्दी कीजिए। सादा खाता दो बाल्टी, चेकबुक वाला खाता चार बाल्टी। नल कनेक्शन का प्रमाण पत्र, नल का फोटो और लहरों से लहराते आपके हस्ताक्षर। खाता खुला नहीं कि आपकी चारों उंगलियाँ पानी में। जब चिंतामणि ने आँखें खोली और वो सपनों की दुनिया से बाहर आया तो बहुत घबराया हुआ था। अपने मन को शांत करके सबसे पहले उसने इस बात का धन्यवाद दिया कि ये हकीकत नहीं बल्कि एक सपना था। लेकिन चिंतामणि तो चिंतामणि है, चिंता करना वो कैसे छोड़ सकता है? अब उसे इस बात की चिंता होने लगी कि यदि पानी का दुरुपयोग नहीं रोका गया तो कहीं उसका ये सपना सच ना हो जाए। अभी उसकी इस चिंता ने पैर पसारना शुरू किया ही था कि अचानक उसके कंधे को झटका सा महसूस हुआ। अरे चिंतामणि, अब किस चिंता को अपने जिगर से इस तरह लगाए बैठे हो कि तुम्हें अब मेरी आवाज भी सुनाई नहीं दे रही? कभी हमारे बारे में भी सोच लिया करो। उसके दोस्त रामदयाल ने उसके कंधे पर हाथ रखकर व्यंग कसा। आओ बैठो रामदयाल। दोस्त बैठा ही था कि चिंतामणि ने अपना सपना कह सुनाया और फिर बोला, तो भाई अब मुझे ये चिंता खाए जा रही है कि पानी के दुरुपयोग को रोका कैसे जाए। रामदयाल ने मौका देखते ही चौका मारा और बोला, भाई फिर तो सबसे पहले अपनी कॉलोनी में ही लोगों को जागरूक करना होगा। जब अपने पड़ोसी मणिशंकर जी सुबह-सुबह अपनी कार धो रहे होंगे तो चुपचाप जाकर नल बंद कर देंगे। यदि शर्मा जी अपने नल के आसपास ठंडक लाने के लिए पानी को यूँ ही बहा रहे होंगे तो उन्हें मना करेंगे और साथ ही मिसेस शर्मा के हाथ की बनाई चाय की चुस्की का मजा भी तो ले लेंगे। चिंतामणि जोर से ठहाका मारकर हंस पड़ा। फिर बोला, <laughs> भाई कहते तो तुम ठीक हो, इसी तरह अपनी कॉलोनी में जगह-जगह पानी बचाने के तरीके लिखकर चिपका देंगे। उसकी बात को रामदयाल ने आगे बढ़ाते हुए कहा, फिर भी अगर लोग न माने तो मणिशंकर जी के ऊपर आजमाने वाली युक्ति अपना लेंगे। हाँ भाई, किसी न किसी को तो पहल करनी ही होगी, तभी ऐसी समस्याओं का अंत होगा। अब चिंतामणि ने मन ही मन ठान लिया था कि जब तक पानी बचाने के प्रति लोगों को जागरूक नहीं कर लूँगा तब तक चैन से नहीं बैठूँगा। अरे ये तो पहचान है हमारे चिंतामणि की। मूल्य, जल ही जीवन है, इसे बेकार में न बहाएँ।